अस्सलामुअलैकुम, welcome आप सभी का इस नए वीडियो में। तो जैसे आप सभी को पता है कि CUET UG 2024 के एप्लीकेशन फॉर्म्स ऑलरेडी रिलीज हो चुके हैं। ये वाला जो एंट्रेंस है ये देना आपको कंपलसरी है अगर आपको किसी भी डिग्री कॉलेज में एडमिशन लेना है अंडर ग्रेजुएट कोर्स के लिए 2024 में, चाहे आपको जम्मू कश्मीर में लेना है या बाहर पी एम ट्रिपल एस के थ्रू जाना है या अपने थ्रू भी अगर आपको बाहर किसी भी कोर्स में एडमिशन करना है, उसके लिए आपको ये वाला एंट्रेंस देना कंपलसरी ही कंपलसरी है। इसकी रजिस्ट्रेशन ऑलरेडी स्टार्ट हो चुकी है। चौबीस मार्च आपको लो या आप, लो, आप लोगों को यहाँ पे लास्ट डेट रहने वाली है। आज इस वीडियो में मैं आपको फॉर्म फिलिंग का प्रोसीजर समझाने वाला हूँ। बिल्कुल आसान सा प्रोसीजर है। इस वीडियो में मैं आपको बिल्कुल आसान से स्टेप्स अच्छी तरह से इलॉबरेट करके समझाऊंगा, कैसे फॉर्म भरना, क्या कुछ करना, सब कुछ मैं डिटेल में समझाऊंगा। <clears throat> इस वीडियो को पूरा एंड तक देख लेना, चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना और उसके साथ साथ टेलीग्राम ग्रुप और व्हाट्सएप ग्रुप दोनों ज्वाइन कर देना, दोनों की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। तो चलिए वीडियो को शुरू कर लेते हो, जान लेते हैं यहाँ पे CUET 2024 के एप्लीकेशन फॉर्म सबमिशन के प्रोसेस के बारे में। तो देखिए, अगर आपको खुद से फॉर्म सबमिट करना नहीं आए तो कोई दिक्कत नहीं है, वीडियो को देख के सबमिट कर लो। फिर भी ना आए तो किसी ऑनलाइन वाले के पास जाके सबमिट कर लो, क्योंकि इसमें अगर आपको कहीं पर डिटेल गलत हो जाए तो याद रखिए इसमें फिर आपको ज़्यादा चांस यहाँ पे नहीं दिए जाएंगे। तो CUET का फॉर्म फिल करने के लिए मैं आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ, आप वहाँ पे जाके जो है आप इस तरह की वेबसाइट पे आ जाओगे, या आप गूगल पे भी सर्च कर सकते हो exams dot N T A dot A C dot in. नई वेबसाइट एन टी ए ने जारी की है, इसमें यहाँ पे पहला ही आप देख सकते हैं <clears throat> CUET UG 2024। आपने इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। यहाँ पे इस पर जो ही हम क्लिक यहाँ पे करेंगे, यहाँ पे देख सकते हैं हम, सॉरी नोटिफिकेशन डाउनलोड हो गई। यहाँ पे हम CUET के रजिस्ट्रेशन पोर्टल पे आ चुके हैं। यहाँ पे देख सकते हैं रजिस्ट्रेशन विंडो is open. यहाँ पे आप लोग आ जाएंगे जब इस वाली वेबसाइट पे, इधर आपको जो है नोटिफिकेशन भी देखने को मिलेगी और सारी डिटेल्स यहाँ पे देखने को मिलेगी आपको। ऊपर यहाँ पे CUET UG 2024 registration का ऑप्शन होगा, आपने इस पर क्लिक करना है। ठीक, अगर आप फोन से कर रहे हो तो ऊपर यहाँ पे आप थ्री डॉट पे क्लिक करके इसको डेस्कटॉप मोड को इनेबल कर देना ताकि साइट आपको अच्छी तरह से विजिबल हो जाए। यहाँ पे हम CUET के रजिस्ट्रेशन पोर्टल पे आ चुके हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं सबसे पहले हमने रजिस्ट्रेशन करनी है तो हम इधर लेफ्ट वाले साइड पे यहाँ पे हमें न्यू रजिस्ट्रेशन यहाँ पे आप देख सकते हैं, इस पर हम क्लिक करेंगे। इस पर क्लिक करके यहाँ पे हमें कुछ डिटेल्स देखने को मिलेंगे, जैसे यहाँ पे आप देख सकते हैं तीन सब्जेक्ट के लिए हंड्रेड रुपीज़ टेस्ट देना पड़ेगा जनरल वालों को, सॉरी हंड्रेड रुपीज़ फी लगेगी, ओबीसी में नाइन हंड्रेड लगेगी, एस सी एस टी में आठ सौ लगेगी और आउटसाइडर्स के लिए यहाँ पे जो फॉरेन की कैंडिडेट है साढ़े चार हज़ार लगेगी। यहाँ पे आप इसको अच्छी तरह से एक बार चेकआउट करके इन डिटेल्स को अच्छी तरह से पढ़ें। तो यहाँ पे हम डिक्लेरेशन नीचे दे देंगे और यहाँ पे क्लिक here to proceed वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। यहाँ पे जो ही हम क्लिक करेंगे यहाँ पे हमारे पास इस तरीके का इंटरफेस आ जाए आ गया। इसमें हमें रजिस्ट्रेशन करने के लिए बहुत सारे ऑप्शन दिए होंगे। यहाँ पे हम आधार कार्ड के जरिए रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं, डिजी लॉकर के जरिए हम अगर डिजी लॉकर में है तो उसके जरिए हम यहाँ पे कर सकते हैं, और उसके बाद डिजी लॉकर अगर नहीं है तो आप डिजी लॉकर क्रिएट कर सकते हैं, अगर नहीं है तो आप यहाँ पे एबीसी आईडी लगा के कर सकते हैं। तो बहुत सारे ऑप्शन आपके पास हैं, पैन कार्ड वगैरह का भी, इंडियन पासपोर्ट का भी, और जो एन आर आई में है मतलब फॉरेन के जो कैंडिडेट हैं उनके लिए सेपरेट प्रोसेस है। तो जिनका आधार कार्ड होगा वो यहाँ पे पहले वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे और यहाँ पे आधार नंबर अपना डाल देंगे। जैसे मैं यहाँ पे आपको आधार नंबर अपना आधार नंबर अपना डालूंगा, आधार नंबर मैंने डाल दिया। जनरेट ओटीपी पे मैं यहाँ पे क्लिक करूंगा। जनरेट ओटीपी पे जो ही मैं क्लिक करूंगा यहाँ पे मेरे मोबाइल नंबर पे जो है वो ओटीपी आ जाएगा। ओटीपी जो होगा वो हमें फिल कर लूँगा मैं। जैसे ओटीपी मेरे नंबर पे आए two seven one seven one three, two seven one seven one three, जो भी ओटीपी आपकी होगी वो यहाँ पे आप डालेंगे। वैलिडेट ओटीपी पे आपने यहाँ पे क्लिक कर देना है। वैलिडेट ओटीपी पे जो ही हम क्लिक करेंगे यहाँ पे हमें आधार कार्ड के हिसाब से डिटेल्स आई। यहाँ पे हमारा नाम आएगा, डेट ऑफ बर्थ हमारी आ गई, जेंडर हमारा आ गया। इसको चेकआउट करिए आप, इसको ऊपर ले, ले जाइए, ले जाना है। तो यहाँ पे हमारा नाम वहीं से आ जाएगा, फादर का नाम डालना है, मदर का नाम डालना है, डेट ऑफ बर्थ भी वहीं से आ जाएगी। जेंडर अपना यहाँ पे सिलेक्ट करना है, जेंडर क्या है ये ऑटो सिलेक्ट होगा, आप चेंज भी कर सकते हैं। नेशनलिटी जो आपकी अपनी क्या है, इंडियन है या क्या कुछ है वो यहाँ पे डाल दीजिए। आइडेंटिटी टाइप यहाँ पे अपना आपने सिलेक्ट करना होगा, क्या डालना चाहते हैं आप। यहाँ पे आपके पास बहुत सारे ऑप्शन होंगे। बैंक पासबुक आपको लगेगा, यहाँ पे ट्वेल्थ की मार्कशीट लगेगी, सॉरी ट्वेल्थ का एडमिट कार्ड लगेगा, इलेक्शन कार्ड आपका लगेगा, पैन कार्ड लगेगा, पासपोर्ट लगेगा, राशन कार्ड लगेगा। बहुत सारे ऑप्शन आपके पास हैं, तो जो भी आपकी मर्जी होगी वो यहाँ पे डाल दीजिएगा। आधार कार्ड के लिए यहाँ पे ऊपर वाला ऑप्शन सेलेक्ट करके उसका नंबर यहाँ पे आपको डालना पड़ेगा। उसके बाद यहाँ पे परमानेंट एड्रेस अपना डाल, सॉरी प्रेजेंट एड्रेस यहाँ पे डालना पड़ेगा, जिसमें प्रीमाइज नेम डालिए, लोकलिटी डालना है आपने, सब लोकलिटी ऑप्शनल डालिए। उसके बाद कंट्री कंट्री अपनी सिलेक्ट करनी है, स्टेट अपनी सिलेक्ट करनी है, डिस्ट्रिक्ट अपनी सिलेक्ट करनी है, पिन कोड अपना डालना है, यहाँ पे ईमेल एड्रेस अपना डालना है, कंफर्म करके वही वाला ऊपर वाला ईमेल आईडी यहाँ पे डालनी है। मोबाइल नंबर पहले यहाँ पे कंट्री कोड सिलेक्ट करना है, उसके बाद मोबाइल नंबर डालना है, कंफर्म मोबाइल नंबर करना है। अल्टरनेट में कोई और मोबाइल नंबर डालना चाहो वो यहाँ पे डाल सकते हैं, अल्टरनेट में कोई मोबाइल नंबर डाल देना है यहाँ पे। और ईमेल आईडी मोबाइल नंबर आप बड़ी कॉन्शियसली डाल देना है, क्योंकि उसी पे आपको आगे चल के ओटीपी वगैरह आते रहेगा। उसके बाद यहाँ पे आपको ये अगर सेम है तो इसको यहाँ पे डिक्लेरेशन देखिए, अगर प्रेजेंट और परमानेंट एड्रेस आपका सेम है तो आप यहाँ पे डाल दीजिए, अगर नहीं है तो परमानेंट एड्रेस यहाँ पे आप फिल कर दीजिए। उसके बाद पासवर्ड एक यहाँ पे आपको रखना पड़ेगा। पासवर्ड याद रखिए आप A B C eight the rate one two three वाले फॉर्मेट में रख लीजिए, वो सॉलिड पासवर्ड होता है। कंफर्म करना है पासवर्ड। उसके बाद सिक्योरिटी क्वेश्चन एक यहाँ पे आपको सिलेक्ट करना है। इनकेस अगर आपको आगे चल के पासवर्ड अपना भूल जाता है तो ये वाला क्वेश्चन आप डाल के उसको एडिट कर सकते हैं। जैसे मैं यहाँ पे करूँगा what is your birth city, ठीक, अपनी सिटी यहाँ पे आप मेंशन कीजिएगा। ये वाला क्वेश्चन आपको आगे चल के पासवर्ड को चेंज करने में लगेगा, ठीक है। वह सब कुछ डाल के आपको सिक्योरिटी क्वेश्चन का आप स्क्रीनशॉट लेके रख लेना, क्योंकि अगर आपका आगे चल के पासवर्ड भूल जाता है तो इससे आप आसानी से उसको रीजनरेट कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे कैप्चा कोड जो दिया है इसको आपने यहाँ पे डालना है। डालने के बाद सबमिट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। पे आप लोग यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं, जो हम सबमिट वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे यहाँ पे जो भी हमने ऊपर डिटेल्स डाली थी उसका यहाँ पे हमें प्रीव्यू देखने को मिलेगा। इन सभी डिटेल्स को हमने एक बार चेकआउट करना है। जो जो डिटेल हमने फिल करी सभी डिटेल्स देखने को मिलेंगी। अगर सभी डिटेल्स हमारी यहाँ पे सही है तो उसके बाद यहाँ पे हमने डिक्लेरेशन देनी है, जैसे कैंडिडेट नेम हमारा सही है, फादर का नाम हमारा सही है, मोबाइल नंबर हमने चेक किया सही है, जेंडर हमने चेक किया वो भी सही है, डेट ऑफ बर्थ हमने चेक की वो भी सही है, मोबाइल नंबर भी सही है, ईमेल आईडी भी यहाँ पे हमारी सही है, उसके बाद एड्रेस भी हमारा सही है। ये सब करने के बाद नीचे आपने डिक्लेरेशन देनी, इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। अगर ऊपर की डिटेल्स में कुछ भी इनकरेक्ट है तो यहाँ पे एडिट रजिस्ट्रेशन फॉर्म वाले ऑप्शन पे क्लिक करके आप उसको एडिट भी कर सकते हैं। लेकिन हमारी सारी डिटेल्स ऊपर की सही है तो हम यहाँ पे सबमिट एंड सेंड ओटीपी वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे आप देख सकते हैं do you wish to submit registration form and get OTP, इस वाले ऑप्शन पे हम येस करेंगे। येस करते ही यहाँ पे देख सकते हैं हमारा फॉर्म सबमिट हो रहा है, पहला स्टेप हमारा सबमिट हो रहा है। इसको यहाँ पे आप चेकआउट कर सकते हैं। ओटीपी हमारी आ चुकी है ईमेल आईडी पे, ठीक, ईमेल आईडी पे ओटीपी आ चुकी है। उस वाली ओटीपी को हमने यहाँ पे फिल कर देना है, ठीक। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं ओटीपी मैंने यहाँ पे सबमिट कर दी। सबमिट करने के बाद नीचे जो कैप्चा कोड दिया है इसको यहाँ पे फिल करना है और वेरीफाई वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। वेरीफाई वाले ऑप्शन पे जो ही हम क्लिक करेंगे हमारी जो ओटीपी है वो यहाँ पे वेरीफाई हो चुकी है। यहाँ पे देख सकते हैं your account has been verified, your application number has been sent to your registered email ID. जो हमने ईमेल आईडी अपनी दी थी उस पर हमारा एप्लीकेशन नंबर जो है वो यहाँ पे सेंड हुआ है। अभी हमने क्या काम कर लेना, अपना ईमेल आईडी खोलना है। उधर यहाँ पे हमें एप्लीकेशन नंबर अपना चेक करना है। एप्लीकेशन नंबर चेक करने के बाद हमें फर्दर का जो प्रोसेस है उसको यहाँ पे कर देना है। तो जो आ, हमारी ईमेल आईडी पे एप्लीकेशन नंबर आया था वो यहाँ पे आपको देखने को मिल रहा होगा। इसको यहाँ पे हमने सबमिट किया, पासवर्ड रखा था वो हमने सबमिट किया, कैप्चा कोड नीचे जो दिया है इसको यहाँ पे सबमिट किया। अब हम लॉगिन वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। लॉगिन वाले ऑप्शन पे जो ही हम क्लिक करेंगे हमारा एप्लीकेशन फॉर्म लॉगिन हो चुका है। यहाँ पे हमारा नाम आपको देखने को मिलेगा, एप्लीकेशन नंबर देखने को मिलेगा और यहाँ पे देख सकते हैं रजिस्ट्रेशन हमने करी। अब हमें एप्लीकेशन फॉर्म सबमिट करना है, उसके बाद हमने फी पे करनी है, ठीक। इसको करने के लिए यहाँ पे हमें नीचे कंप्लीट एप्लीकेशन फॉर्म इस वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। इस वाले ऑप्शन पर जो ही हम क्लिक करेंगे यहाँ पे हमें कुछ डिटेल्स देखने को मिलेंगी जो ऑलरेडी हमने पहले फिल करके रखी थी। इन डिटेल्स को यहाँ पे हमने एक बार चेकआउट करना है, ठीक। ये डिटेल्स हमने डाली, इसमें सारी डिटेल्स हमारी सही है। नीचे डिक्लेरेशन दे देंगे और यहाँ पे सेव एंड नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। हमारा पहला स्टेप यहाँ पे कंप्लीट हो चुका है। अब यहाँ पे हमने कंटेक्ट डिटेल्स अपनी डालनी है, जिसमें यहाँ पे एबीसी आईडी फिल करने के लिए कहा गया है। चाहे तो हम फिल कर सकते हैं, ना चाहे तो कोई ज़रूरी यहाँ पे नहीं है। उसके बाद यहाँ पे नेशनलिटी इंडियन है, कैटेगरी अपनी जो है वो यहाँ पे सिलेक्ट कीजिए। जो भी कैटेगरी होगी, जैसे जनरल वालों को होगी वो यहाँ पे डाल दीजिएगा आप। आईडी प्रूफ हमने यहाँ पे डाला था, डोमिसाइल स्टेट कौन सी है वो यहाँ पे हमने सिलेक्ट कर देना है। जैसे जम्मू कश्मीर मेरा, मैं जम्मू कश्मीर सिलेक्ट करूँगा। Are you P P W D yes or no वो यहाँ पे डाल दीजिए। फादर एजुकेशन क्वालिफिकेशन जो है वो यहाँ पे क्या है वो यहाँ पे देख सकते हैं आप, अपने हिसाब से डाल दीजिए। फादर गार्डियन ऑक्यूपेशन उनकी क्या है वो यहाँ पे आप अपने हिसाब से डाल देना। मदर गार्डियन एजुकेशन क्या है उनकी वो यहाँ पे डाल दीजिएगा आप अपने हिसाब से। जो कुछ भी होगा वो यहाँ पे आप देख सकते हैं, जो कुछ भी आपका होगा वो यहाँ पे अपने हिसाब से डाल दीजिएगा आप। एनुअल इनकम ऑफ पेरेंट्स की कितनी है वो यहाँ पे डाल दीजिएगा आप। आर you twin, twin अगर है तो यस, अगर नहीं है तो नो। आर यू डायबिटिक, अगर डायबिटिक खुदा न खास्ता है तो यस कीजिए, अगर नहीं है तो नो कीजिए। प्लेस ऑफ रेजिडेंस अपने यहाँ पे देख लीजिए, रूरल है या अर्बन है, जो कुछ हो भी वहाँ पे अपने हिसाब से डाल दीजिएगा। मोड ऑफ प्रिपरेशन क्या है, आप कहाँ से प्रिपेयर कर रहे हैं अपने हिसाब से डाल दीजिए, कहाँ से आप कर रहे हैं, ऑनलाइन कोचिंग, सेल्फ स्टडी वगैरह जो भी होगा वो डाल दीजिएगा। Media medium of study in qualification exam, कौन से मीडियम में अपना एग्जाम क्वालिफाई किया तो इंग्लिश हमारा होता है। उसके बाद यहाँ पे नीचे डिक्लेरेशन देखिए, एग्री वाले ऑप्शन पे क्लिक करके सेवन नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है, ठीक। सेवन नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, पर्सनल डिटेल हमारी यहाँ पे सेव हो चुकी है, ठीक। यहाँ पे देख लीजिए आप। अभी यहाँ पे हमने अदर कोट और कैटेगरी की डिटेल्स यहाँ पे है। इसमें यहाँ पे हमारा दिखा रहा है do you belong to below poverty level, yes या नो होगा वो यहाँ पे अपने हिसाब से आप डाल दीजिए। जो कुछ होगा वहाँ पे are you Kashmiri migrant, Kashmiri migrant है तो यस, अदरवाइज नो।
Ward of defence personnel ex serviceman है तो yes, otherwise no. Claim of NCC quota yes और नो, अपने हिसाब से देख लीजिए। स्पोर्ट्स कोटा आप क्लेम करना चाहते हो यस और नो, अगर स्पोर्ट्स कैटेगरी है तो यस कीजिए, अगर नहीं है नो कीजिए। Are you ward of university employee yes और नो, अपने हिसाब से डालिए। नीचे डिक्लेरेशन देखिए, सेव एंड नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है, ठीक। ये सब क्लिक करने के बाद यहाँ पे हमारा अदर कोटा हो गया। अब एजुकेशनल क्वालिफिकेशन यहाँ पे हमने सेलेक्ट करनी है। रिजल्ट स्टेट्स अपना डाल दीजिएगा। ट्वेल्थ का, टेंथ का, सॉरी टेंथ का पास है हमारा। ईयर ऑफ पासिंग अपना हिसाब से यहाँ पे आप डाल दीजिएगा, जो भी आपका ईयर ऑफ पासिंग होगा वो यहाँ पे अपने हिसाब से आप लोग डाल देंगे। उसके बाद यहाँ पे देख लीजिएगा आप टेंथ की हमारा हमारा यहाँ पे आ, स्कूल कहाँ पे आपका था, रूरल था या अर्बन था, वो यहाँ पे डाल दीजिए आप। टाइप ऑफ स्कूलिंग थी आपकी, गवर्नमेंट थी या प्राइवेट थी। उसके बाद क्वालिफाइंग एग्जामिनेशन सिटी आपकी, सॉरी कंट्री आपकी इंडिया थी या आउटसाइड थी। उसके बाद यहाँ पे स्टेट अपनी डाल दीजिए, कहाँ से आप कौन से स्टेट से आपने अपना टेंथ पास किया है डाल दीजिएगा आप यहाँ पे अपने हिसाब से। एग्जामिनेशन डिस्ट्रिक्ट कौन से डिस्ट्रिक्ट से आपने जो है वो पास किया वो यहाँ पे अपने हिसाब से डाल देंगे आप। जैसे मेरा बारामूला है, मैं बारामूला डाल रहा हूँ। बोर्ड और यूनिवर्सिटी नेम यहाँ पे डाल दीजिए आप। जैसे मैं यहाँ पे Jammu Kashmir J and K board of school education यहाँ पे देख लीजिएगा आप, ये मैंने डाल दिया यहाँ पे। उसके बाद स्कूल नेम एंड एड्रेस कुछ भी यहाँ पे आपका जो होगा वो यहाँ पे डाल दीजिए अपने हिसाब से। स्कूल का पिन कोड जो होगा वो यहाँ पे डाल दीजिए आप अपने हिसाब से, मैं समझाने के लिए आपको यहाँ पे डाल रहा हूँ। रोल नंबर अपना टेंथ का यहाँ पे डाल देंगे आप। उसके बाद मोड ऑफ रिजल्ट यहाँ पे आपका क्या है, परसेंटेज है या सीजीपी है। टोटल मार्क्स कितने थे, 500 थे। अदर मार्क्स ऑब्टेनेड कितने आपके, चाहे कितने हैं आपको वो यहाँ पे डाल दीजिए। ट्वेल्थ की detail same as it is आपको यहाँ पे डालनी है। डालने के बाद सेव एग्री वाले ऑप्शन पे यहाँ पे आपने क्लिक करना है, ठीक, जिसमें यहाँ पे आप देख सकते हैं ट्वेल्थ का आपका पास है या अपीयरिंग है। मैं अपीयरिंग यहाँ पे रख लेता हूँ। ईयर ऑफ अपीयरिंग दो हज़ार चौबीस है। टाइप ऑफ स्कूलिंग आपका क्या है, गवर्नमेंट एडेड प्राइवेट है। प्लेस आपकी रूरल है या अर्बन है, कहाँ से किया आपने वहाँ पे आप सॉरी इंडिया है, अपने हिसाब से यहाँ पे आप डाल देंगे। क्वालिफिकेशन एग्जामिनेशन जम्मू कश्मीर है, अपने हिसाब से यहाँ पे आपका जो कुछ भी होगा। हिमाचल प्रदेश मैंने सेलेक्ट किया, जम्मू कश्मीर में कर रहा हूँ यहाँ पे। डिस्ट्रिक्ट आपका कौन सा है, बारामूला, बारामूला ये है। उसके बाद यहाँ पे बोर्ड यूनिवर्सिटी नेम आपका क्या है, जिसे जम्मू कश्मीर है, तो मैं यहाँ पे जम्मू कश्मीर बोर्ड सेलेक्ट कर रहा हूँ। उसके बाद यहाँ पे एड्रेस और नाम आपका डालना है, one two three four five six, समझाने के लिए मैं आपको यहाँ पे डाल रहा हूँ कुछ, ये डाला मैंने। और नीचे यहाँ पे मैं इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करके सेव एंड नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर दूंगा। ये हमारा यहाँ पे कंप्लीट हो चुका है क्वालिफिकेशन डिटेल्स। उसके बाद यूनिवर्सिटी यहाँ पे देखिए, यूनिवर्सिटी और प्रोग्राम सिलेक्शन, ये सबसे इंपॉर्टेंट है, इसको आपने समझ लेना है। सो इसको कैसे आपने करना है, देखिए <coughs> इसको फिल करने के लिए आपने क्या काम कर लेना है, यहाँ पे यूनिवर्सिटी आपको किस यूनिवर्सिटी में जाना है, जो भी यूनिवर्सिटी आपकी होगी वो यहाँ पे डालेंगे। जैसे सेंट्रल यूनिवर्सिटी जम्मू मुझे करना है, मैं वो सिलेक्ट करूँगा। सेंट्रल यूनिवर्सिटी कश्मीर है, मैं यहाँ पे के एस एच कश्मीर यूनिवर्सिटी में यहाँ पे देख रहा हूँ कहीं पे मुझे मिल जाए कश्मीर यूनिवर्सिटी। ये हो गया ए बी, सॉरी मैंने कुछ यहाँ पे टाइप किया है। अपने हिसाब से यहाँ पे अपनी यूनिवर्सिटी आप सिलेक्ट करेंगे, जो भी यूनिवर्सिटी आपकी यहाँ पे होगी वो यहाँ पे डालेंगे आप अपने हिसाब से। जैसे यूनिवर्सिटी दिल्ली में सेलेक्ट कर रहा हूँ, कौन सा प्रोग्राम मुझे करना है, जैसे बी कॉम करना है, ऐड किया मैंने, ठीक किया मैंने इसको यहाँ पे ऐड।
सॉरी प्रोग्राम मैंने सेलेक्ट नहीं किया किया मैंने इसको यहाँ पे ऐड। उसके बाद फिर से कोई दूसरी यूनिवर्सिटी करनी है वो यहाँ पे सिलेक्ट करी, यहाँ किया ऐसे ऐड कर दिया, ठीक। जितनी यूनिवर्सिटी आप रखना चाहो दस तक यहाँ पे रख सकते हो, कोई इशू नहीं है। जो जो यूनिवर्सिटी जिस जिस यूनिवर्सिटी में आपको जाना है, ठीक, उस यूनिवर्सिटी का यहाँ पे जैसे मैं सेंट्रल यूनिवर्सिटी कश्मीर रख रहा हूँ, सेंट्रल यूनिवर्सिटी कश्मीर में मुझे कौन सा कोर्स करना है, जैसे बी ए या बी एस सी करना मुझे बायोटेक्नोलॉजी में, मैंने B S C biotechnology select किया, ऐड वाले ऑप्शन पर किया, यहाँ पे हमारा ऐड हो चुका है। अगर गलती से कुछ आपका ऐड हो जाए तो यहाँ पे उसको रिमूव कर सकते हैं। अब जो यूनिवर्सिटीज़ आपने यहाँ पे ऐड किया, आप चाहो तो उनकी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया यहाँ पे चेक कर लो। उसके लिए यहाँ पे क्लिक here वाले ऑप्शन पे आप क्लिक करेंगे, क्लिक here वाले ऑप्शन पे ज्वाइन क्लिक कर लोगे, यहाँ पे आप इस तरीके की वेबसाइट पे आ जाओगे। इधर आपको देखने को मिलेगा बायोटेक्नोलॉजी के लिए मुझे क्या मांग रहा है वो यहाँ पे चेक करना है आपको। इसी तरह से आपको यूनिवर्सिटीज अच्छी तरह से सिलेक्ट, मैंने रफली आपको समझा दिया कैसे करना है, आप बड़ी अच्छी कॉन्शियसली यहाँ पे इनको सिलेक्ट कर लेंगे। एक एक करके यहाँ पे आपको क्लस्टर यूनिवर्सिटी श्रीनगर मुझे रखनी है, मैंने इस क्लस्टर यूनिवर्सिटी श्रीनगर की, इसमें मुझे कौन सा कोर्स करना, बायोकेमिस्ट्री करना फॉर एग्जाम्पल के लिए ऐड वाले ऑप्शन पर क्लिक कर दिया मैंने, ठीक। उसके बाद अगर मुझे इसी यूनिवर्सिटी में फिर से कोई कोर्स करना है, मैंने क्लस्टर यूनिवर्सिटी श्रीनगर ऐड कर दिया। इसमें मुझे फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे जियोग्राफी में करना है, ठीक, तो मैं इसको यहाँ पे ऐड कर लूँगा। अगर मुझे जानना है इसके लिए क्या एलिजिबिलिटी का क्राइटेरिया, तो मैं यहाँ पे क्लिक here वाले ऑप्शन पे क्लिक करके इसकी यहाँ पे डिटेल क्या, जैसे बायोकेमिस्ट्री में मुझे यहाँ पे ten plus two pass with science with biology और केमिस्ट्री और biochemistry as one of the major subject, ठीक, ये होना चाहिए तो मैं इसके लिए एलिजिबल हूँ। इसी तरह से आप अपने हिसाब से सिलेक्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पे एग्री वाले ऑप्शन पे क्लिक करोगे, सेव एंड नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पे आपने टेस्ट पेपर अपना सिलेक्ट करना है, ठीक। टेस्ट पेपर आपको आ, इन्हीं के हिसाब से सिलेक्ट करना पड़ेगा। यहाँ पे टेस्ट पेपर आपको जैसे यहाँ पे मांग रहा है मुझे, जैसे फॉर एग्जांपल इंग्लिश लिटरेचर मुझे अगर क्लस्टर यूनिवर्सिटी श्रीनगर में करना तो उसके लिए मुझे जनरल इंग्लिश का यहाँ पे टेस्ट मांग रहा है, हिंदी के लिए मुझे हिंदी का मांग रहा है। और यहाँ पे देख सकते हैं इनके लिए मुझे क्या बायोटेक्नोलॉजी के लिए मुझे बायोलॉजी हो या बायो बायोकेमिस्ट्री हो या बायोटेक्नोलॉजी हो, ये सब मुझे डालना पड़ेगा। इसी तरह से आप अपने हिसाब से यहाँ पे सिलेक्ट करेंगे जो जो आपने रखना पड़ेगा। जैसे टेस्ट पेपर वन में मैं ऐसे रैंडमली चूज़ कर रहा हूँ कुछ, आपको जिस तरह से मैंने समझा दिया आप एज it is उसी तरह से यहाँ पे कर लेंगे। ये मैंने यहाँ पे कर दिया, डिक्लेयर करेंगे आप अपने हिसाब से कॉन्शियसली। ये दो एक जो एक दो जो स्टेप्स हैं ये काफ़ी क्रूशल है, इनको अच्छी तरह से फिल कर देना है। ये यहाँ पे कर दिया मैंने, टेस्ट पेपर सेलेक्ट किए। अब मुझे यहाँ पे एग्जामिनेशन सिटीज़ की प्रेफरेंस देनी है। एग्जामिनेशन सिटीज़ में यहाँ पे जैसे मैं जम्मू कश्मीर रख रहा हूँ पहली चॉइस, जम्मू कश्मीर में कौन से डिस्ट्रिक्ट में मैं जाना चाहता हूँ, जैसे मैं बारामूला में रख रहा हूँ पहली चॉइस। सेकंड चॉइस में यहाँ पे जम्मू कश्मीर रख रहा हूँ, सिटी यहाँ पे मैं अपने हिसाब से रख रहा हूँ कुछ, जिसमें यहाँ पे अनंतनाग सेकंड रख रहा हूँ। उसी तरह से आप लोग अपने हिसाब से रखेंगे और एग्री वाले ऑप्शन पर क्लिक करके सेव एंड नेक्स्ट वाले ऑप्शन पर आपने क्लिक करना है। चार चॉइसेस आपने यहाँ पे देनी है। सॉरी, हिमाचल प्रदेश यहाँ पे हो गया सिलेक्ट, जम्मू कश्मीर मैंने यहाँ पे रखा, कोई एक यहाँ पे डाल दिया मैंने। चौथे में भी रैंडमली आपको समझाने के लिए मैं यहाँ पे रख रहा हूँ। चार सिटीज़ आपको देनी कंपलसरी कंपलसरी है, चाहे दो सिटीज़ आप एट ए टाइम नहीं दे सकते, आप डिफरेंट डिफरेंट सिटीज़ जो है यहाँ पे डाल दीजिएगा। पुलवामा मैंने चौथी रखी। सेव एंड नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। सेव एंड नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे हम। अब हमें यहाँ पे कुछ डॉक्यूमेंट डालने पड़ेंगे, जिसमें हमें यहाँ पे फोटो एक और सिग्नेचर, जो मैंने अपीयरिंग वाला रखा था तो उसके लिए फोटो और सिग्नेचर, जो पास वाले होंगे उनको कुछ और डॉक्यूमेंट्स यहाँ पे डालेंगे। ये डॉक्यूमेंट आप यहाँ पे चूज फाइल पे क्लिक करके अपलोड कर दोगे। अपलोड करने के बाद आपको फाइनल सबमिट एप्लीकेशन फॉर्म का होगा। फाइनल सबमिट जो ही आप कर लोगे उसके बाद आपको फी पे करनी पड़ेगी। फी आपको इन्हीं स्टेप्स के हिसाब से डालनी पड़ेगी। जैसे यहाँ पे मैंने टेस्ट पेपर जो मैंने यहाँ पे रखे इनके हिसाब से आपको फ़ी यहाँ पे लगेगी। तीन के लिए आपको हज़ार रुपये लगेगा और उसी तरह से चार पाँच के लिए आपको उसी के अकॉर्डिंग यहाँ पे लगने वाला है। ठीक, इस तरह से आप CUET UG 2024 का एप्लीकेशन फॉर्म सबमिट कर सकते हैं। बिल्कुल आसान सा प्रोसीजर है, लेकिन प्रोसीजर है थोड़ा सा लेंथी, थोड़ा क्या बहुत लेंथी है। पंद्रह बीस मिनट का वीडियो लगा, आप लोगों ने समझ लिया होगा वीडियो में मैंने जो प्रोसीजर समझा दिया उसको आप लोगों ने अच्छी तरह से देखा होगा। कोई डाउट अगर आपका है मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। बाकी कोई भी कंफ्यूजन है मुझे पूछ लीजिए, आप मुझे टेलीग्राम पर मैसेज कर लो, अच्छी तरह से डिस्कस वहाँ से हम कर लेंगे।